तो तमिलनाडु की जान शान thalapathy Vijay, इनकी जो लास्ट फिल्म थी ना बीस्ट, वो अच्छी थी, बट जो एक्सपेक्ट कर रहे थे वो प्रोड्यूसर और बाकी लोग, उतना वो पैसा नहीं कमा पाई। और उसका एक अलग रीज़न था, वो था के जी एफ, यश की मूवी, वो काफ़ी बड़ी मूवी थी, उसके चलते इन्होंने अपनी एक दिन पहले मूवी रिलीज़ कर दी। उसने अपना पैसा किया पर उतना पैसा नहीं कमा पाई जितना अक्सर thalapathy Vijay की फिल्में जो रिकॉर्ड बनाती हैं वो नहीं बना पाई। इससे पहले अगर आप देख लो, मास्टर जैसी फिल्में करने वाले, सरकार, कई सारी ब्लॉकबस्टर फिल्में दी हैं, इनके तो रिकॉर्ड हैं भाई साहब, इनका तो तमिलनाडु में कोई हाथ नहीं पकड़ सकता, इतने तगड़े बंदे हैं ये, इतने तगड़े कलाकार हैं, लोग इतना प्यार देते हैं इनको। अब इनकी जो न्यू फिल्म है ना Varisu, जिसका अगर हम दूसरा मतलब देखें तो ये वारिस ही कहा जाएगा। और इसकी जो शूटिंग है वो हैदराबाद और चेन्नई इन्हीं जगहों पर शूट हुई है। मैक्सिमम जो है चेन्नई में है, थोड़ा सा परसेंट इसका है दस बीस परसेंट वो हैदराबाद में शूट हुआ है। तो इसकी शूटिंग हो गई है ख़त्म। इसमें आपको जो एक्ट्रेस है वो मंदाना, वो भी आपको नज़र आएंगी, वही अपनी पुष्पा वाली। तो हमारे thalapathy Vijay जो हैं इस मूवी में पहले पूजा हेगड़े के साथ ही नजर आने वाले थे, जिनके साथ वो बीस्ट मूवी में नजर आए थे। बट जो बीस्ट मूवी का थोड़ा सा परफॉर्मेंस थोड़ा बिगड़ गया, उसके चलते इन्होंने कास्टिंग कर दी चेंज। तो सेम कास्टिंग को रिपीट ना करते हुए उन्होंने मंदाना जी को ले लिया इस मूवी में। तो thalapathy Vijay काफ़ी टाइम से एक्शन मूवी करते आ रहे थे, और पहले की अगर आप इनकी मूवी देखो ना, उसमें थोड़ी कॉमेडी वगैरह होती थी, ज़्यादा ही होती थी, एक्शन भी होता था, पर काफ़ी टाइम से सिर्फ एक्शन ही हो रहा था। कई सारी ऐसी मूवी हैं जिनमें सिर्फ इन्होंने एक्शन किया, मार्शल देख लो, सब में सिर्फ एक्शन, कॉमेडी बहुत कम। पर ये जो फिल्म है Varisu, इसके बारे में बोला जा रहा है कि इसमें एक्शन ना के बराबर होगा, कॉमेडी वगैरह पूरी होगी, एकदम ड्रामा फैमिली ऐसी मूवी होगी, और जो कि एक अलग ही चेंज है इनकी करियर में। इस वक्त पर एक अलग ही तरह का फिल्म करना एक बड़ा चैलेंज भी है, और ऑडियंस शायद पसंद भी करेगी, एक नए रूप में आएंगे तो। और वैसे भी जो रिकॉर्ड ये बनाते हैं वो जल्दी टूटते नहीं हैं। इनकी फिल्में ही तो भाई साहब बॉलीवुड में बनती है, वांटेड ले लो, बॉडीगार्ड ले लो, कितनी सारी इनकी फिल्में तो बनी हैं। तो अभी शायद तमिलनाडु में इनके रिकॉर्ड टूटे हैं और वो तोड़े हैं विक्रम ने, अदरवाइज टूटते नहीं जल्दी। और वो भी बीस्ट इतनी अच्छी नहीं गई थी इसलिए टूट गए। तो ये जो मूवी है Varisu, ये फिर तैयार है एक नया रिकॉर्ड बनाने के लिए। तो ये मूवी अब आप सोचोगे कि यार देखने को कब मिलेगी, शूटिंग तो ख़त्म हो गई है, तो देखने को आपको मिल जाएगी ये जनवरी में, अगले साल जनवरी में आपको ये मूवी मिल जाएगी सिनेमा घरों में। भाई मैं तो पर्सनली बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, क्योंकि मैं इस बंदे का फ़ैन हूँ और इस बंदे का फ़ैन हूँ। और इसके बाद जो एक न्यू फिल्म इनकी आने वाली है, अगर मैं उसके बारे में बताऊँगा तो आप ज़्यादा एक्साइटेड हो जाओगे। तो हमारे जो कनक राज है ना, जिन्होंने विक्रम मूवी बनाई है, उनका प्रोजेक्ट है इनके साथ जो नेक्स्ट मूवी होने वाली है। तो अब सोच लो कि वो तो यूनिवर्स में घुस गए हैं, यूनिवर्स बना रहे हैं, तो मास्टर मूवी उन्होंने ही बनाई थी। तो ये हम सोच सकते हैं क्या thalapathy Vijay अब विक्रम फिल्म का जो यूनिवर्स बन रहा है उसका हिस्सा होने वाले हैं। आपको क्या लगता है मुझे कमेंट करके जरूर बताइए, और आपका इस Varisu फिल्म के बारे में क्या विचार है बताइए मुझे कमेंट करके। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। बाकी मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।